आप देख रहे हैं राश्प्रिय हिंदी न्यूज निमुश्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका राश्प्रिय हिंदी न्यूज में और इस वक्त मैं हूँ आपके साथ वर्श शर्मा गाजीपुर जन्पद के जुमानिया ब्लॉक के हेतिम पुर कंपोजिट विद्याले की बदहाल ववस्था और शिक्षकों का लापरवा रवया शिक्षा विवस्था को लेकर जिला प्रशाशन का दावा खोखला दिख रहा है शिक्षा विभाग के अधिकारी और शिक्षा केंद्र राजिसरकार के तमाम प्रयासों पर पानी फेर रहे हैं जिले के विभिन गाउं पंचायत तथा तहसील स्थर पर कंपोजिट विद्याले के स्थर और जमीनी हालात भी किसी से छुपे नहीं है और जिले में भी विभनस्तरों में विद्यालों की बधाल ववस्था देखी जा सकती है और तो और विद्याले के अध्यापक और प्रधानिय चार्य ए भी ऐसे को भी अपने ही विद्याले की दुर्ववस्था की जानकारी तक नहीं है तो कहीं अध्यापकों को समय से कचाओं में जाने को लेकर कोई चिंता ही नहीं है कहीं मिड़े मील में भोजन कराने के पश्चात बच्चों से ही बरतन साफ कराया जा रहा है जबकि बच्चों के सापेक्ष रशोयों की नियुक्ती विद्याले में पहले से ही है विध्याले जाने वाला रास्ता भी बदहाल है तथा विध्याले में गंदिगी का अंबाला दिखता है प्रधान अध्यापिका से पूछने पर उनोंने कहा कि बार बार प्रधान से लिखित शिकायत दर्ज कराने पर भी कोई सुनवाईस पर नहीं हो रही है सब्सक्राइब करेंगे जिसकी वजह से बहुत सारे बारी लोग बीच में ही आ जाते हैं जिसे कोई ड्राइविंग सिखने आ गया कोई अपना गोड़ा गाय भाय सिसे में छोड़ दिया उसकी दिकत है आए दिन ताले तूटते रहते हैं इसकी सिकायत करते हैं एक बड़ तो पंखा चोरी हुआ भी था से दो साल पहले अफायार भी दर्ज कराने गये थे वहाँ अफायर नहीं दर्ज हुआ हमको लग रहा है कि 2017-2018 में पंखा मतलब जिस दिन लगवा है उसके अगले दिन ही एक पंखा चोरी हो गया बच्चों को किताबे का भी या कुछा चे और तुम जा बटा कच्छा चे और एक की किताबे एक भी नहीं मिली है मेरे स्कूल में और सब क्लास का मिला लेकिन पूरे सब्जेक की कित आप देख रहे हैं रास्प्रिय हिंदी नीव्स के साथ जैहिन आप देख रहे हैं रास्प्रिय हिंदी नीव्स